नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel wealth saga. Thirtieth of May 2024, fourth of June को आने वाले हैं election के रिजल्ट्स। काफ़ी सारे ट्रेडर्स और इन्वेस्टर्स इस पर नज़र लगाए बैठे हैं कि कौन सी गवर्नमेंट फॉर्म होगी, ताकि हम डिसीजन ले सकें कि हमको किस प्रकार का ट्रेड या इन्वेस्टमेंट करना है। सो, ये वीडियो इस मामले में बहुत ही इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। कई सारे लोग मेरे को इस इंपॉर्टेंट वीडियो के ख़त्म होने के बाद आ, हो सकता है अंधभक्त या फिर चमचा बोलने लगे, जैसे कि स्लैंग आजकल चल रहे हैं मार्केट में। बट दोस्तों, this is an uncut and unedited video जो कि मैं आपके सामने पोस्ट करना चाहता हूं, जिसमें कि मैं आपके सामने डेटा ब्रिंग आउट करूंगा, जिससे कि आपको ये डिसीजन लेना आसान हो सके कि कौन से स्टॉक्स में, कौन सी Strategy में क्या Strategy आपको बनानी चाहिए, जिससे कि आप इस इवेंट का मैक्सिमम बेनिफिट उठा सकें। As again I am telling you, मैं हमेशा की तरह बोलता हूँ, किसी भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी डेफिनेटली रिसर्च करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं सिर्फ आपके सामने कुछ इंपॉर्टेंट डेटा पॉइंट्स लेकर के आया हूँ दोस्तों, उसको स्टडी करते हैं। दोस्तों पहले कुछ फैक्ट्स के बारे में बातचीत कर लेते हैं कि मोदी जी ने इंडिया में जब 10 साल ऑलरेडी काट दिए हैं तो हमारी जीडीपी को कहां से कहां लेकर के गए हैं। दोस्तों 2014 में जब मोदी जी आए थे, इंडिया की जो जीडीपी थी that was somewhere close to 2 lakh crore, ठीक है। और अभी अगर आप जान के पूछेंगे 2019 में कहां पर जीडीपी पहुंची थी, तो 2016-19 में जो जीडीपी पहुंची थी that reach at 2.84 lakh crore. उसके बाद अनफॉर्चुनेटली कोविड आ गया था। कोविड के बाद बहुत ही तेज़ी से रैम्पेंट अपसाइड दिखाई पड़ी जीडीपी में, और अल्टीमेटली अगर आप अभी के बारे में बात करें तो हमारी GDP is close to 3.9 lakh crore, जिसको कि आप 3.9 ट्रिलियन भी बोल सकते हैं। और जो कि अगर आप देखें तो ऑलमोस्ट 2014 से 2014 से लेकर के अभी तक 2024 तक, that is 10 सालों में हमारी जो जीडीपी है उसको डबल कर दिया है गवर्नमेंट ने, जो कि एक मेरे हिसाब से एक बेहतरीन अचीवमेंट है। स्पेशली अगर आप कंपेयर करेंगे कोविड के समय, जब कोविड के जब फॉल आई थी उस समय दी मार्केट हैड फॉलन, और 2020 में the GDP had also crashed, और जीडीपी में भी काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप आया था, and GDP fell as low as 2.67 lakh crore. In fact I also want to highlight कि 2019 में जब बीजेपी गवर्नमेंट आई थी तो उस समय क्या जीडीपी थी। तो जब बीजेपी की गवर्नमेंट 2019 में आई थी उस समय जीडीपी वाज 2.84 लाख करोड़, और अभी क्या है, अभी है almost close to four, four lakh crore. तो पिछले पाँच सालों में the government has been able to contribute almost 30-40% का upside as far as GDP is concern. अब दोस्तों इसकी लाइट में ये भी देखना ज़रूरी है कि हम लोग चूंकि मार्केट पार्टिसिपेंट हैं तो हमारी मार्केट ने क्या ग्रोथ दिखाई इन the last 10 years. अभी निफ्टी 50 ट्रेड कर रहा है 22,550 के आसपास, और 2014 में जब बीजेपी की गवर्नमेंट पहली बार आई थी इन 2014 अप्रैल मई में जब बीजेपी गवर्नमेंट इलेक्ट हुई थी तो उस समय Nifty 50 was trading somewhere close to 7500। Can you see this? So दोस्तों अभी मैं ये भी आप डिस्कस करूंगा, अभी मैं ये भी डिस्कस करूंगा कि मार्केट के रिजल्ट्स के पहले और रिजल्ट्स के बाद मार्केट कैसा बिहेव करी थी इन लास्ट two elections, उसको भी हम लोग डिस्कस डिस्कस करेंगे। पहले हम लोग ये जानना चाहते हैं दोस्तों कि हमारी मार्केट कितना राइज अप कर चुकी है, रन अप कर चुकी है। तो जहां जीडीपी हमारी टू एक्स हुई, ट्वाइस हुई है एज कंपेयर टू 2014, वहीं पर हमारी मार्केट जो कि अभी 7700 से कंपेयर करें तो ऑलमोस्ट 3x हो चुकी है, क्योंकि उस समय मार्केट ट्रेड कर रही थी 7500 के आसपास, अभी मार्केट ट्रेड कर रही है समवेयर क्लोज टू 22,500 के आसपास। तो हमारी मार्केट हैज़ बीन 3x, मतलब जीडीपी की ग्रोथ से ज़्यादा आगे के फ्यूचर की ग्रोथ को भी मार्केट फैक्टर इन कर चुकी है। भाई सिंपल सी चीज़ है, जो जीडीपी थी दो लाख करोड़ थी, वो अब जाकर के चार लाख करोड़ हो पाई है, जबकि मार्केट सात हज़ार करोड़ से सेवेंटी फाइव हंड्रेड से ऑलरेडी twenty two thousand twenty two thousand five hundred पहुंच चुकी है। तो हम लोग ये सेफली अज्यूम कर सकते हैं कि मार्केट ने ये अज्यूम कर लिया है कि इंडिया की ग्रोथ आगे आने वाले सालों में भी होती रहेगी, और वो चीज़ हमारी मार्केट में ऑलरेडी फैक्टर इन हो चुकी है। अब जैसे कि बाकी सारी you know governments हैं, बाकी सारी पार्टीज़ हैं, नॉट गवर्नमेंट्स एग्जैक्टली, बाकी सारी जो पार्टीज़ हैं वो सारे के सारे ब्लेम गेम लगाते रहते हैं कि इसका uh, जो बेनिफिट मिला है वो अबानी अंबानी और अडानी को मिला है। तो क्या ये फैक्ट है? सो दोस्तों आपको जानकर के हैरानी होगी, you'll be surprise to know कि uh, जब हमारी जीडीपी सिर्फ टू एक्स हुई है, वहीं पर अडानी और अंबानी जी के जो अंबानी जी जो फ्लैगशिप कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज़, रिलायंस इंडस्ट्री का शेयर 2014 में ट्रेड कर रहा था मात्र चार सौ रुपये के आसपास, जो कि बढ़ करके अभी हो गया 2800, मतलब सेवन टाइम्स ग्रोथ हुई है शेयर होल्डर्स के पैसे में। रिलायंस के एम्पायर में सेवन टाइम्स का ग्रोथ हुआ है इन लास्ट टेन ईयर्स। काफ़ी सारे लोग इसको ज़्यादा मानेंगे, काफ़ी सारे लोग इसको कम मानेंगे, क्योंकि कई सारे ऐसे कंपनीज हैं जो कि पिछले एक साल के अंदर एट एट टेन टेन टाइम्स हो चुकी हैं। अच्छा, अगर हम लोग अडानी ग्रुप के स्टॉक्स के बारे में बात करें, अडानी ग्रुप का शेयर जो फ्लैगशिप कंपनी है that is Adani Enterprises, in 2014 was trading at the price of three thirty three forty, साढ़े तीन सौ रुपये का शेयर ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड के हाइस को लगा के गिरने के बाद, हिंडनबर्ग के इशू के बाद गिरा था। तो मतलब अगर आप देखें तो स्टॉक ऑलमोस्ट फिफ्टीन एक्स, पंद्रह एक्स हो चुका था और उसके बाद अभी गिरने के बाद स्टॉक फिर से भी थर्टी टू हंड्रेड पहुंच गया है। तो आप एक सेफली अज्यूम कर सकते हैं कि पिछले दस सालों में Adani Enterprises has been ten X, दस गुना भाग चुका है इन लास्ट टेन ईयर्स। और उसी प्रकार से Adani Port has risen from 200 to 1200, 1200 to 200 to 1400, which is almost 7x again, ये भी 7 टाइम्स भागा है। वहीं पर अगर हम लोग बात करें अडानी ग्रीन, जो कि सिर्फ कॉन्सेप्ट था उस समय, 2019 में ये कॉन्सेप्ट बना था, जब बीजेपी की सेकंड गवर्नमेंट आई थी तब ये कंपनी उससे उससे जस्ट थोड़ा सा पहले ही लिस्ट हुई थी, और उस समय स्टॉक का प्राइस ट्रेड कर रहा था तीस चालीस रुपए के आसपास। तीस चालीस रुपए का शेयर पहुंच गया था तीन हज़ार, मतलब ten X in just couple of years. तो दोस्तों ये बात तो बिल्कुल कहना फैक्ट है, आपके सामने है कि पाँच सालों में स्टॉक टेन टाइम्स हो गया था। That is the reason why this has Grown the wealth of Gautam Adani ji to to you know to massive level, और वो इंडिया के सेकंड रिचेस्ट बन गए थे। इनफैक्ट बीच में तो कुछ दिनों के लिए वो इंडिया के रिचेस्ट मैन भी बन गए थे। अब दोस्तों यहाँ पे दो क्वेश्चन उठते हैं कि अगर बीजेपी की गवर्नमेंट आती है तो मार्केट में क्या होगा और बीजेपी की गवर्नमेंट नहीं आती है तो क्या होगा। सो सिंपल चीज़ दोस्तों, अगर मार्केट भी में आ, आ, मार्केट ने ये काफ़ी हद तक ये अज्यूम कर रखा है कि बीजेपी की गवर्नमेंट फॉर्म होगी। अब इसमें दोस्तों मेरे को ये मत कहना कि अंधभक्त एंड दिस दैट, जो चीज़ फैक्ट है दैट इज़ अ फैक्ट. अब मार्केट ने ये सेफली अज्यूम कर रखा है the BJP government is likely to come, और दोस्तों अगर ये नहीं आती है तो मार्केट में एक सॉलिड गिरावट की एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अल्टीमेटली दोस्तों जिस प्रकार से जीडीपी की ग्रोथ हुई है टू एक्स और मार्केट ऑलरेडी थ्री एक्स पे चल रही है, तो मार्केट को अगर आप देखें तो ऑलरेडी वन एक्स मतलब पंद्रह हज़ार, अगर आप मुझसे सेफली अज्यूम कराएं तो जहां पर टू एक्स हुई जीडीपी सेवेंटी फाइव हंड्रेड से, तो उस प्रकार से अगर मार्केट उसी प्रकार से चलेगी तो पंद्रह हज़ार होना चाहिए। सिंपल सी गणित है, पंद्रह पंद्रह हज़ार होना चाहिए। लेकिन मार्केट कहाँ ट्रेड कर रही है? मार्केट ट्रेड कर रही है बाईस हज़ार पाँच सौ, मतलब वो ऑलरेडी ये जो साढ़े सात हज़ार का गैप है वो ऑलरेडी फैक्टर इन कर चुकी है। सो दोस्तों अगर बीजेपी की गवर्नमेंट नहीं आती है, यू कैन सेफली अज्यूम, भाई maths, let's talk maths, let's talk बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली मैथ्स। तो मार्केट में यहाँ से बीस पच्चीस परसेंट का करेक्शन सीधे सीधे होता हुआ दिखाई पड़ेगा। काफी सारे लोग सट्टे बोलते हैं ना कि मार्केट पच्चीस परसेंट गिरेगी, मैं आपके सामने ये प्रूव करने की कोशिश कर रहा हूं कि मार्केट पच्चीस परसेंट क्यों गिरेगी, why market will fall twenty five percent if BJP doesn't come, क्योंकि market will straight away bank, simple चीज है, जिस प्रकार की ग्रोथ हुई है जीडीपी में, मार्केट भी उसी ग्रोथ को के इक्विवेलेंट आ जाएगी। तो इक्विवेलेंट मतलब बाईस हज़ार पाँच सौ से सात सात हज़ार का जब गिरावट होगी तो यहां से सेफली अज्यूम कर सकते हैं कि पच्चीस से तीस परसेंट की गिरावट आपको एक्सपेक्ट करनी चाहिए in case BJP does not come. अब दोस्तों सेकंड पैरामीटर को अज्यूम करते हैं कि अगर बीजेपी आ जाती है तो क्या होगा। सो दोस्तों अगर हम लोग देखें बीजेपी अगर आ जाती है, if the BJP comes what is going to happen. So यहां पर हम लोग 2019 का सिनेरियो लेकर के चलते हैं, क्योंकि 2019 में दिस वाज ऑलमोस्ट श्योर कि बीजेपी विल कम, और मार्केट ने कैसा रिएक्ट किया उसके बाद में ये जानना बहुत जरूरी है। सो दोस्तों आपको जान करके हैरानी होगी या फिर खुशी होगी या फिर जो भी आप बोलें। सो 2019 में जब election के रिजल्ट्स आए थे, अगर आप मुझसे एग्जैक्टली डेट पूछे तो it was twenty third of May. Twenty third of May की मैं आपके सामने कैंडल लगा के दिखाना चाहता हूं। So this was the red candle जिस दिन बीजेपी की गवर्नमेंट के रिजल्ट्स आए थे। अच्छा, मार्केट एग्जिट पोल के नतीजे के चलते कि बीजेपी की गवर्नमेंट आएगी, स्टॉक मार्केट ऑलरेडी ग्यारह हज़ार दो सौ से रनअप करके ऑलरेडी बारह हज़ार पहुंच गई थी, मतलब टेन परसेंट का रनअप मार्केट ने सिर्फ तीन चार दिनों के अंदर दिखाया था। और जैसे ही रिजल्ट्स आए थे, as soon as the results came the market fell. तो दोस्तों यहाँ पर जबकि मार्केट को पता था कि मोदी जी का जो वेव था दैट ऑल अंग्रेजी, वो सारी की सारी मार्केट को पता था कि मोदी जी आएंगे एंड दिस दैट, लेकिन जैसे जैसे एग्जिट पोल के नतीजे आए थे तो market had run up ten percent. ये बात आपको समझ में आ जाने, आ जानी चाहिए कि मार्केट में दस परसेंट का उछाल हुआ था, जबकि market was very very sure. So यहां से दस परसेंट का सेफ अजम्पशन आपको रखना चाहिए कि एग्जिट पोल के नतीजे के बाद टेन परसेंट की अपसाइड तो आपको एक्सपेक्ट करनी ही चाहिए। हम लोग हिस्ट्री के बारे में बात कर रहे हैं, मैथ्स के बारे में बात कर रहे हैं, जो फैक्ट्स हमारे सामने उसको हम लोग डिस्कस कर रहे हैं।
लेकिन अब क्वेश्चन आता है कि फोर्थ ऑफ June जो लोग बैठे हुए हैं कि फोर्थ ऑफ June पे हम लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे तो उनके लिए क्या है, what is market going to offer to them. तो दोस्तों मार्केट जिस दिन रिजल्ट्स आए थे, the market was trading at the price of 12,000। उसी दिन मार्केट में अच्छी खासी गिरावट हुई थी and the market fell substantially. अच्छी खासी गिरावट होने के बाद मार्केट, अ, ने उसके बाद अगर आप देखें तो वहां से अगले ये this was this is May, this is May, दोस्तों आपके सामने सारा डेटा है। मई से लेकर के मार्केट ने अगले आने वाले 6-7 महीने वो लेवल नहीं देखा and market fell as low as from 12,000 levels to 10,000 level. मतलब मार्केट अपने हाई से 20% करेक्ट कर गई थी, क्रैश कर गई थी इन 2019। तो दोस्तों जो लोग ये सोच के बैठे हैं कि फोर्थ ऑफ June को मैं अपना भर भर के पैसा मार्केट में लगा दूंगा जस्ट because Modi ji आने वाले हैं, तो दोस्तों I need to, uh, uh, warn you, I need to bring facts in front of you कि क्या हो सकता है, गुड बैड अगली क्या हो सकता है। दोस्तों ये तो फ्यूचर है, you can always, uh, से कि सर आपने तो ये बोला था। मैं आपके बारे में वो चीज़ बात करने की कोशिश कर रहा हूँ कि, uh, जो चीज़ हुआ था। यहाँ पर एक बड़ा इंटरेस्टिंग सिनेरियो निकल करके आता है कि 2014 में क्या होता। 2014 में तो दोस्तों ये चीज़ था कि मोदी जी आएंगे, कांग्रेस भी आ सकती है, लेकिन मोदी जी की वेव बड़ी भयंकर थी। तो दोस्तों 2014 में जब बीजेपी के रिजल्ट्स आए थे उस दिन भी मैं आपको दे, डेट याद दे, दिला देना चाहता हूँ, that was, uh, sixteen of May. अब दोस्तों यहाँ पर बड़ा ही इंटरेस्टिंग डेटा है जो कि मैं आपके सामने स्टडी करना चाहता हूँ। अगर आप देखें तो एग्जिट पोल से पहले market was trading at the price of 6700, can you see this here. और मार्केट सिर्फ 3-4 दिनों में एग्जिट पोल के नतीजे के बाद market had jumped to as high as 7500, 6700 से 7500, which makes approximately 10% up-, upside after exit poll. लेकिन दोस्तों ये तब था जब मोदी जी के का पहला टर्म था, मार्केट बिल्कुल, अ, ये बिल्कुल एज्यूम करके रखी हुई थी कि हो सकता है मोदी जी आए, हो सकता है कुछ भी हो सकता है, but, uh, in 2019 it was very much sure, है ना। लेकिन उसके बावजूद भी 2019 में 2014 दोनों में 10% की अपसाइड दिखाई पड़ी है आफ्टर एग्जिट पोल। लेकिन जो लोग इस सोच में बैठे हुए हैं कि जिस दिन मोदी जी की गवर्नमेंट फॉर्म हो जाएगी उसके बाद पैसा लगाएंगे, सो दोस्तों बड़ा ही इंटरेस्टिंग डेटा है कि जिस दिन रिजल्ट आया था सिक्सटीन ऑफ मई को, उस दिन मार्केट में गिरावट हुई थी, market fall, market fell and close exactly at the same price जिस लेवल पे मार्केट ओपन हुआ था, ठीक है, that was 7200 और हाइज लगाए थे उसने 7500 के, ठीक है। और अल्टीमेटली अगर आप देखें तो मार्केट कम से कम 4 से 5 महीने तक बिल्कुल उसी जोन पे 7500, 7600 से लेकर के सितंबर तक, that is from this, from the month of May till the month of September, बिल्कुल भी मूव नहीं किया था, जबकि मोदी जी आए थे, अच्छे दिन, you know what not. लेकिन ultimately market move did not move May, June, July, August, September, 5 months market did not move at all. बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है?
अब दोस्तों आज है today is thirtieth of May और फर्स्ट ऑफ June से एग्जिट पोल के नतीजे आना शुरू हो जाएंगे। सो दोस्तों हम लोग सेफली अज्यूम कर सकते हैं कि फर्स्ट ऑफ June के बाद, मतलब कल है थर्टी फर्स्ट ऑफ मई और फर्स्ट ऑफ June के बाद मार्केट में एक अपसाइड, एक अपटिक की एक्सपेक्टेशन आपको रखनी चाहिए। और कितना रखनी चाहिए? Based on previous history ten percent. लेकिन रिजल्ट के दिन that is fourth of June के बाद आपको मार्केट से ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखना बिल्कुल बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि कम से कम पिछले दो, दो टू थाउजेंड फोर्टीन, टू थाउजेंड नाइनटीन का डेटा हमारे सामने है। मार्केट तीन से चार महीने, पाँच महीने, छः महीने, टू थाउजेंड फोर्टीन में तो तीन चार महीने और टू थाउजेंड नाइनटीन में तो even market crashed twenty percent from its highs. ये चीज़ आपको क्लियर हो चुकी है। अब दोस्तों सवाल उठता है कि मार्केट में अगर क्रैश होगा तो इंपॉर्टेंट लेवल क्या होगा, जब हमको पता चले कि भाई मार्केट में क्रैश होगा, मार्केट बीस परसेंट गिर सकती है। तो दोस्तों that level is nothing but twenty two thousand two hundred level, simple as that. जैसे ही ये लेवल ब्रीच होगा दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं मार्केट इसको सपोर्ट लेकर के बाउंस कर रही है, यहां से अगर मार्केट क्रैक होती है the next support is going to be twenty one thousand one hundred fifty, जो कि अगर आप यहां से देखें तो not exactly ten percent but हाँ करीब करीब पाँच सात परसेंट की करेक्शन आपको डेफिनेटली एक्सपेक्ट करनी चाहिए। और जो इन्वेस्टर्स हैं इन सभी चीज़ों को ध्यान में रख करके अपनी डिसीजन मेकिंग कर सकते हैं। अब जो लोग ऑप्शन बायर हैं और उस दिन के लिए ऑप्शन को बाय करके बैठे हुए हैं, तो मेरे हिसाब से दोस्तों the best time to exit your trades should be, अगर आप स्ट्रैडल बना करके बैठे हुए हैं, ऑप्शन बायर हैं और स्ट्रैडल बना करके बैठे हुए हैं, तो best time to exit should be tomorrow, that is Friday. मेरे हिसाब से कल के दिन निकलना ही सबसे बेहतरीन ऑप्शन होगा, क्योंकि जैसे ही रिजल्ट्स आएंगे एग्जिट पोल के, उसके बाद विक्स वॉलेटिलिटी इंडेक्स क्रैश होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि इस समय volatility index is trading its two year highs. That is अगर आप देखें तो 2022 के बाद 2022 का ये विक्स का लेवल है और अभी 2024 में 24 के आसपास ये पहुंच गया है, जो कि दो साल बाद इतने हाइज पे आया है। और जब भी रिजल्ट्स होते हैं, जब भी election आते हैं दोस्तों, तो ये जनरली 22 से 24 पहुंच पाता है और यही इसका पीक होता है। तो जैसे ही रिजल्ट्स आएंगे दोस्तों, वॉलेटिलिटी ड्रॉप होगी, ऑप्शन के प्रीमियम ड्रॉप होना तय है। तो जो लोग ये सोच के बैठे हुए हैं कि मैं ऑप्शन का स्ट्रैडल ले लूँ और मार्केट का कॉल और पुट बाय कर लेता हूँ एट the money के, और उसके बाद बहुत ही तेज़ी से बढ़ोतरी होगी, तो दोस्तों you are set to lose. I am telling you, ये आप थोड़ा सा ध्यान रखें। बाकी आप मुझे एक्सपीरियंस अपना बताइएगा after fourth of June in the comments. हाँ, अगर आप मुझसे पूछे कि सर Option Writing का क्या तरीका है, तो दोस्तों Option Writing तो मैं कभी भी ऐसे तो आपको बोलता नहीं होगा, option writing is slightly technical. तो उसके लिए हम लोग कैश काउ Strategy को कल शाम को अपने डिप्लॉय करेंगे मार्केट के क्लोज होने से जस्ट एक घंटे पहले, और I am pretty confident that is going to make a massive profit for us. अगर आप सीखना चाहते हैं दोस्तों कैसे करते हैं option buying, option writing, link description में है, make use of that and do share with your friends, specially those people who are trader and investor. Bye bye for now.